जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक, उसका ग्यारहवां अध्याय और उसका चौंतीसवां और पैंतीसवां वचन। वचन कहता है, तेरे शरीर का दीपक तेरी आँख है। जब तेरी आँख निर्मल है तो सारा शरीर भी पूर्णतः प्रकाशमान है, पर जब वो बुरी है तो तेरा शरीर भी पूर्णतः अंधकार में हो जाता है। अतः सतर्क रहे कि तेरी ज्योति अंधकार न बन जाए। धन्यवाद परमेश्वर तेरी चेतावनी के लिए। दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि हमारी आँख हमारे शरीर का दीपक है। हम जो देखते हैं उस पर अमल करते हैं, उसको सच मानते हैं। यहाँ पर हम पांच इंद्रियों का जिक्र करते हैं: देखना, सुनना, चखना, सूंघना और महसूस करना। इन पांच इंद्रियों के हिसाब से हम अपने जीवन को चलाते हैं। लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि अगर हम बुरी चीज़ देखते हैं तो उसका बुरा असर हमारे शरीर पर पड़ता है। लेकिन अच्छा और बुरा क्या है, इसकी समझ हमारी आत्मा को नहीं होती, क्योंकि जब तक हम यीशु मसीह में नहीं आते हैं। दोस्तों, याद करिए, याद करिए जब आप यीशु मसीह में नहीं थे, जब आपका नया जन्म नहीं हुआ था, हालेलुया, जब आप पुराने जन्म में थे तो क्या होता था? रोमियो सात का उन्नीस क्या कहता है कि जिस भलाई की मैं इच्छा करता हूँ वो तो नहीं कर पाता, परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता वही करता हूँ। आमीन। याद है आपको? हमें अच्छी चीज़ें पता थी, हम जानते थे अच्छी चीज़ क्या है, लेकिन कर नहीं पाते थे। हम जो चाहते थे वो नहीं कर पाते थे और जो, जो नहीं चाहते थे वो कर पाते थे। क्यों? क्योंकि हमारे अंदर वो पाप बसा हुआ था। हमारी देह अच्छी चीज़ों को देखती थी, लेकिन हमारी देह, हमारी देह की आंख उन अच्छी चीज़ों को कर नहीं पाती थी। क्यों? क्योंकि हमारी आत्मा मरी हुई थी। लेकिन यीशु मसीह ने हमारी आत्मा को जन्म दिया है, हमारी आत्मा को शुद्ध किया, पवित्र किया और सामर्थ्य बनाया है और अपनी आत्मा को ढेला है। इसलिए यहाँ पर पौलुस इफिसियों की पत्री उसका पहला अध्याय और उसके अठारहवें में ये प्रार्थना करता है कि मैं प्रार्थना करता हूँ कि तुम्हारे मन की आंखें ज्योतिर्मय हों, जिससे तुम जान सको कि उसकी बुलाहट की आशा क्या है और पवित्र लोगों में उसके उत्तराधिकार की महिमा का धन क्या है। पौलुस यहाँ शरीर की आंखों के लिए प्रार्थना नहीं कर रहा है, यहाँ वो मन की आंखों को ज्योतिर्मय करने के लिए प्रार्थना कर रहा है। क्यों? क्योंकि अगर आप मन की आंखों को खोलेंगे, अगर आप आत्मा की आंखों से इस दुनिया को देखेंगे, तो आप जान पाएंगे कि शैतान के कार्य क्या हैं, परमेश्वर के कार्य क्या हैं। जब आप जान पाएंगे कि शैतान का कार्य क्या है, कौन संसार में कौन से कार्य ऐसे हैं जो शैतान कर रहा है, हमारे जीवन में कौन से ऐसे कार्य हैं जो शैतान कर रहा है, तब आप आत्मा की शक्ति से अपने शरीर को नियंत्रण में कर सकते हैं और आप उस कार्य को नहीं करने के लिए अपने शरीर को मना सकते हैं।
इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम उस मन की आंखों को ज्योतिर्मय करने के लिए मनन करें, प्रार्थना करें और उसी उन्हीं आंखों से देखने की कोशिश करें जो परमेश्वर ने दी हैं। हमारी आत्मा में हमारी आंखें हैं, हमारी आत्मा की आंखें हैं, हमारी आत्मा के कान हैं, हमारी आत्मा के, हम आत्मा की आवाज़ है, उसके बोल हैं। इसलिए हम उसका उपयोग करें। लेकिन वो कब करेंगे? जब हम अपनी ज्योति को अपने अंदर बनाए रखेंगे। इसलिए पैंतीसवां वचन कहता है कि अपने सतर्क रहे कि अपनी ज्योति को अंधकार ना होने दे। जो ज्योति यीशु मसीह ने तुझे दी है, जिस ज्योति को यीशु मसीह ने तुझ में सौंपा है, तुझ में डाला है, उस ज्योति को हमेशा उसको बनाए रख, उसकी जो लौ है हमेशा जलती रहे, उसकी लौ प्रकाशमय हो। तो कब होगी? जब हम परमेश्वर के वचन के अनुसार चलेंगे। जब हमारा कोई भी काम परमेश्वर के वचन के अनुसार नहीं होगा तब ऐसा होगा। जब हम परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन को बिताएंगे, हमारा कोई भी काम ऐसा ना हो जो परमेश्वर के बिना हो। नहीं, हमारा हर काम परमेश्वर के वचन के अनुसार हो। हम हर वच-, वचन परमेश्वर के व-, वचन को अपने जीवन में निभाएं, तब उस ज्योति को हम प्रकाशमय कर पाएंगे। तब उस यीशु की ज्योति जो हमारे अंदर है वो प्रकाशमय होकर दुनिया के सामने जाएगी और हम दुनिया के सामने ज्योति की संतान कहलाएंगे, परमेश्वर की संतान कहलाएंगे और मसीह हम में दिखेगा। दोस्तों, एक भट्टी में जब आप सोना डालते हैं तो सुनार क्या करता है? सुनार कब तक सोने को उस भट्टी में रखता है? जब तक वो उस सोने में अपना चेहरा ना देख ले, तब तक उस भट्टी में उस सोने को रखता है। दोस्तों, परमेश्वर ने हमें चुना है और परमेश्वर क्या चाहता है कि हम उन वचनों के अनुसार चलते रहें, चलते रहें, चलते रहें, चाहे मुसीबत आए, चाहे दुख आए, चाहे यंत्रणा ना आए, चाहे कोई भी सताव का पीरियड आए, हम उस सोने की तरह उस भट्टी में रहें। और परमेश्वर तब तक हमें भट्टी में रखना चाहता है जब तक हमारे अंदर हम में वो अपना चेहरा नहीं देखता। जिस दिन दुनिया हम में यीशु को देखेगी उस दिन आप समझ लीजिए कि परमेश्वर का कार्य हम में पूर्ण हुआ। जिस दिन हम में यीशु दिखने लगेगा, वो चाहता है कि हम में यीशु दिखे। इसलिए अपने जो, अपने मन की आंखों को खोलिए और अपनी मन की आंखों को ज्योतिर्मय करके शरीर के कार्य करिए। शरीर के कार्य अपने शरीर की आंखों के द्वारा मत देखिए, मन की आंखों के द्वारा उन कार्यों को देखिए और यीशु मसीह के द्वारा उन कार्यों को करिए। आइए हम प्रार्थना करते हैं। पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है। धन्यवाद परमेश्वर, तेरा नाम अद्भुत है। हम तेरे चरणों में समर्पित करते हैं। सुबह की सभा तेरा धन्यवाद करते हैं कि तूने हमारी आंखें खोली, तूने हमारे मन की आंखों को ज्योतिर्मय किया। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। आमीन, आमीन, आमीन।